हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूव चेनल को दोस्तों इंडियान ओडिनान्स फेक्टरी जो मिनिस्ट्री अफ डिफेंस का अंडर आता है वहां से एक रेक्रूडमेंट निकल के आया है जिसके पास डिपलोमा और डिकरी क्वालिफिकेशन है विट्टे क्वालिफिकेशन है उन लोग ने अपलाई कर सकते हैं यहां पे अपलिकेशन फी विल्कुल भी नहीं रखा गया है और एक्जाम भी नहीं है आप वीडियो को एंड तक देखिए सारे इलिजिबिल्टी क्राइटेरिया आप लोग को बता दूँगा और दोस्तो अगर आप एक टेक्निकल स्टूडेंट हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए उसके साथ आप वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए क्योंकि मैं यहां पे टेक्निकल के जब के रिगारिंग हरफल का अफडेंट देता रहता हूँ चलते हैं हम official advertisement में वहां पे आप लोग को सारे information बता दूँगा दोस्तो अगर आप रेलियो के लिए तयारी कर रहे हो या टेक्निकल जब के लिए तयारी कर रहे हो टेक्निकल का MCQ question, general science, history, geography, politics उसके साथ आपकी previous year question का e-book मिल जाएगा link description में दिया हुआ है, उधर से आप डाउनलोड कर सकते हो दोस्तो इंडियान ordinance factory का जो आपकी यहाँ पे जो वेकेंसी निकल के आया है ordinance factory खामार या जबलपूर में है, यह जो वेकेंसी निकल के आया है दोस्तो आपकी training program, apprentice training program यहाँ पे रखा गया है जिसके पास degree है और diploma है और vocational training है, vocational qualification है उन लोग ने apply कर सकते हैं दोस्तो तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तो degree के लिए qualification रखा गया है, diploma के लिए और technician vocational vocational जैसे की medical laboratory technician, office security और यहाँ पे purchasing and storekeeper यह non-technical student के लिए और दोस्तो यहाँ पे degree वालो के लिए भी है degree जैसे की chemical, electrical, mechanical और metrology के लिए है यहाँ पे total vacancy यहाँ पे देख सकते हो और उसके साथ diploma वालो के लिए भी है civil में है, electrical में है और mechanical में है इन लोगों के लिए यहाँ पे training period मतलब एक साल का training program रखा गया है जिसमें आपको stipend भी मिलने वाला है graduate training के लिए 4,980 रुपिया मिलेगा diploma वालो के लिए 3,542 मिलेगा और जो vocational student के लिए 2,758 रुपिज मिलने वाला है हर मन्त और दोस्तों यहाँ पे selection procedure जो रहेगा आपकी mark basic में आपकी selection रहेगा आपकी जो degree, diploma, vocational certificate है उसी में से आपकी mark basis यहाँ पे selection रहेगा और उसके बाद medical test होगा, उसके बाद joining हो सकता है और दोस्तों यहाँ पे apply करने के लिए ordkham.gov.in यह जो website है, यहाँ पे आप apply कर सकते हो उस website का link मैंने description में दे दिया हूँ उदर आप click किजिए, click करने के बाद इसको apply कर लिजिए अगर आप एक training लेना चाहते हो, एक apprentice training करना चाहते हो तो दोस्तों यह था छोटा सा information, वीडियो अच्छा लगा, लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरू सब्सक्राइब कर लिजिए मिलते हैं, बाई बाई, जैहिंद